आज काफी जल्दी आ गया एरिक मार्क निकल्स एरिक को अपनी मरम्मत करवानी है चला उठो आलसी हो रात पर चार्ज करने के बाद भी तुम एक्टिव क्यों नहीं होते हो चलो एरिक की मरम्मत करदो ताकि वो काम पर जा पाए समझ में नहीं आ रहा है किन आज हो क्या गया है वाँ तुमने ठीक कहा है रिक इनके चार्जिंग रात बर आफ थी शायद इसलिए ठके हुए लग रहे हैं चलो सारे आलसियों चार्ज होने का बक्त आ गया है ओ चेक मेट ये ओके मैकेनिक साथियो अब तुम तरो ताजा हो गये हो तो काम खत्म करे होगा अरिक जल्दी ही आप से गयको के गरेज बें फिर से मिलेंगे हापी हैलोवीन डरो मत मेकेनिकल्स ये तो मैं हूँ गेको रुको एक मिनट ये कैसी अजीब आवाज है फिर से वही आवाज ये सच में कोई भूथ तो नहीं जो हैलोवीन के दिन आया है वो जो कुछ भी था लगता है अब चला गया मुझे लगता है कि ये गैरेज बूथ या है ब्लू रुको एक मिनट ब्लू जरा आगे तो आओ ये आवाज तभी आती है जब तुम हिलते हो घबराने की बात नहीं शेक करो श्रीक करो आवाज भ्लू के पही से आ रही है इसलिए चिल करो थोड़े से तेल से काम बन जाएगा और हम कहेंगे बाई बाई भूथ घबराहट खतम अब हम अच्छे से हैलोवीन मना सकते हैं हैपी हैलोवीन दोस्तों बाई हैलो दोस्तों मैं हूँ गेको आज का दिन बहुत ही सुहाना है तुम मैंने सोचा थोड़े पक्षियों को ही देख लूँ अरे देखो वो दोनों जुड़वा भाई बैरी और कैरी अरे नहीं बैरी तालाव में गिर गिया जल्दी मेकैनिकल्स हमें उसकी मदद करनी है चलो चलो टिली टो ट्रक घबराओ मत बैरी हम तुम्हें जल्दी महा से निकाल लेंगे ब्लू चलो तुम्हें चेक करते हैं हम अजीब बात है तुम्हारा एंजिन चल नहीं रहा कैरी बैरी को खुश करने के लिए आया है कितना प्यारा है मुझे लगी रहा था कुछ तो कड़बड है ये मचली जरूर बैरी के एक्जॉस्ट में फस गई थी इसलिए इसका इंजिन नहीं चल रहा था कितना अच्छा होता है जब आपके दोस्ट आपसे मिलने आते है इससे आप जल्द ही ठीक भी हो जाते हो मचली भी अपने घर सुरक्षित पहुँच गई उसके दोस्तों को चिंता हो रही होगी खेर अंत भला तो सब भला आपसे फिर मुलाकात होगी बाई प्रेज की सफाई कर रहे है यह अजीब सी आवाज कैसी है अरे बाबी दा बस तुम्हारी तब्यद कुछ ठीक नहीं लग रही आजाओ देखते हैं तुम्हें क्या हुआ है अरे बापरे बाबी की तब्यद बहुत ही खराब है चलो देखते हैं कि क्या किया जाए हम्हाइद तुम्हारे रेडियेटर को पानी की ज़रूरत है चलो जाओ मेकैनिकल्स आओ नई ये तो सही नहीं है एक मिनट रुको आहाँ वेचारे बाबी का ओयल लीक हो रहा है ओयल से इंजन बिल्कुल ठीक तरह से चलता है हम इसे ठीक कर सकते हैं हमें लीकेज की जगा पता चल गई है तुम्हारे पाइप से ओयल लीक हो रहा है ग्रीन छेद को बंद कर देगा अच्छी तरहा पाइप को वेल्ट करके और प्लास्टर तुम्हारे आउची को साव रखेगा अब कैसा लग रहा है बॉबी एक और हैपी कस्टमर तो आज के लिए बस इतना ही अगली बार फिर मिलेंगे गेकूस गैरेज में बाइज ओ, हेलो दोस्तो वकीदा आईस्क्रीम ट्रक यहां रिपेरिंग के लिए आई है हमारा काम बस खत्म ही होने वाला है ठैंक्स येलो क्या तुम स्क्रूड्राइवर ला सकते हो? ध्यान से मेकैनिकल्स उस पाइप के अंदर बरफीली हवा है इससे विकी अपनी आईस्क्रीम फ्रीज करती है येलो उस बटन को मत चूना पहते हैं'M किकी अपकल्स यहाँ खड़कल्स बुम हएभ प्रेस chemical प्रेस ट्रीम फ्रेव induokर एव प्रे-व ऑुम है ईंगः थैंक्स मेकानिकल्स तुमने मुझे बचा लिया चलो, अब चलके विकी को ठीक करते है शुक्रिया विकी बाई दोस्तो हेलो दोस्तो एरिक दी एक्सकवेटर आया है सर्विस के लिए हमें ये चेक कर रहा है कि वो अपने खुदाई के काम के लिए फिट है या नहीं कौन-कौन मदद करेगा तो मैं चूज करता हूँ येलो मुझे पता है तुमें खेलना है लेकिन गैरेज के काम में भी तुमें उतना ही मज़ा आने वाला है सबसे पहले हम तुमारा एंजिन चेक करेंगे एरिक तो एंजिन को जोर से चालू करो तुम इससे बेतर कर सकते हो एरिक बढ़िया कैच येलो वक्त है तुम्हारे कैटोपिलर ट्रैक को चेक करने का ये सर्विसिंग का आखरी हिस्सा है एरिक देखते हैं तुम्हारे डिगर आम्स कैसे काम कर रहे हैं इनको ओइलिंग की ज़रूरत है येलो बहुत अच्छे एरिक तुम सर्विसिंग का टेस्ट पास कर गए हो और अब खोदने के लिए बिलकुल तयार हो तुम जाकर खेलोगे येलो मैंने कहा था ना काम में मज़ा आएगा आप सबसे फिर मिलेंगे कुछ और मज़ेदार कामों के साथ यहां ग्यको उस गैरिज में हेलो दोस्तो मैं हूँ गैको और हम जा रहे हैं अपने घर वो तो बेबी ट्रक है क्या हुआ बेबी ट्रक क्या तुम्हारा डमी को गया परिशान मत हो हम उसे ढूंड निकालेंगे चलो चलो मेक्यानिकल्स उन लाल फूलों के आसपास ढूंडो तुम्हे कुछ दिखाई दिया उन हरी जाडियों में देखो क्या कुछ दिखाई दिया वो जरूर यहीं कहें होगा जरूर यहीं कहाई दिखाई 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 I'm sorry baby truck मुझे तुम्हारा डमी कहीं दिख नहीं रहा ब्लू शापाश तुमने ढूंड ही लिया यह लो baby truck अंत भला तो सब भला मदद के लिए शुक्रिया दोस्तो बाई तुमने सही कहा green वहाँ आग लगी है ऐसा लग रहा है फियोना fire truck आ रही है ओ नहीं ममी और baby truck साथ में racing कर रहे हैं और फियोना का siren उन्हें सुना ही नहीं दे रहा फियोना लगता है तुमें एक तेज आवास वाला siren लगाना होगा चलो मेकैनिकल्स चलो फियोना का नया siren लगाते हैं हाँ ऐसे ही बस हमें एक अच्छी सिन्नी नो आवाज चाहिए काम हो गया शुरू हो जाओ फियोना ये तो ठीक नहीं है ये तो डोर बेल की आवाज है फिर से ट्राई करते हैं अरे ये तो डाइनोसौर की आवाज है हमें चाहिए नीनौ हाँ ये नीनौ है पर इसकी आवाज तेज होनी चाहिए हम ट्राफिक में हमें तेज आवाज चाहिए येलो साइरन की आवाज तेज करो ताकि वो सुनाई दे अब आई ना नीनो की तेज आवाज बाई फियोना, गैकोस गैरेज में आने के लिए शुक्रिया ब्लू, ब्लू, तुम कहा हो हेलो दोस्तो, आज हम बाहर काम कर रहे हैं क्योंकि फियोना की सीड़ी फस गई है और वो बहुत उंची है हमें तुम्हारे टायर भी चेक करने होंगे फियोना ओ ब्लू, क्या कोई कार जैक लेके आएगा प्लीज बहुत अच्छे रेट, मैं रिंच लेके आता हूँ फिक्र मत करो रेट, हम तुम्हें नीचे उतार लेंगे ग्रीन, यलू, एक चादर लेके आओ, मेरे पास एक आइडिया है रेट, जब मैं कहूँ कूच जाओ, तो कूच जाना, ठीक है? कूच जाओ ओ ब्लू, वक्त है तुम्हारा हीरो बनने का तैयार हो ब्लू, थ्री, टू, वान, गो डरो मत, हम तुम्हें पकड लेंगे फ्यू तुम्हें अच्छा काम किया ब्लू, हुरे, ब्लू है हीरो चलो सुपर मेकैनिकल, फ्यूना की सर्विस खातम करते है आपसे फिर मिलेंगे, बाई ओ, हेलो दोस्तो, मैं और ब्लू बाहर जा रहे हैं, गैरेज के लिए क्रिस्मस ट्री लेने ये तो बॉबी तब बस है वो फस गया है हॉट चॉकलेट से गर्माट मिलेगी चिंता मत करो बॉबी, हम तुम्हें जल्दी बाहर निकाल लेंगे कोई फाइदा नहीं, हुक निकाल दो ब्लू कोई और तरकीब देखते है ओ नहीं, अब तो तिली भी बर्फ में फस गया ओ नो ब्लू, लगता है हम भी फस गये हैं यहाँ उदास मत हो ब्लू, कोई तो हमारी मदद करेगा तब तक हमें यह हॉट चॉकलेट गर्म रखेगा उपस, देखो, हॉट चॉकलेट से यह बर्फ पिगल गई मेरे पास एक आइडिया है ही यह काम आया, वही रुको बॉबी यो वेलकम बॉबी लेकिन अब हम इस गिरे हुए पेड़ का क्या करे आहा परफेक्ट मेरी क्रिसमेस दोस्तो गयको उस गैरिज में आपका स्वाकत है दोस्तो हम अभी अपना एमर्जेंसी अलेर्ट सिस्टम लगा रहे है ऐसा लगता है कोई मुसीबत में है चलो चलो उठीलीटो ट्रक ये तो एरिक दी एक्सकवेटर है लगता है ये चटान से टकरा गया है देखो इसका कैटरपिलर ट्रक तूट गया है ओ ब्लू जानता हूं तुम्हें तूफान से डर लगता है पर तुम्हारी मदद चाहिए तुम हमारे लिए बहादूर बनोगे ओ मैं वहाँ पहुच नहीं पा रहा और मैं बड़ा होनी की बज़े से वहाँ नहीं जा पा रहा ओ ब्लू हमेंसे जल्दी ठीक करना होगा लगता है वो बांध तूटने वाला है ब्लू इतना चोटा है कि उसके नर्फिट हो सकता है शाबाज ब्लू तुम सच में बहुत बहादूर हो ओ नहीं ये बांध बस तूट नहीं वाला है जल्दी करो ब्लू ओ शाबाज ब्लू तुमने अपने डर का सामना किया और वो देखो एक रेंबो तो आज के लिए इतना ही दोस्तो बाई ये तो मम्मी ट्रक और बेबी ट्रक है आप दोनों यहाँ क्या कर रहे है सुरंग ब्लॉक है और आप जा नहीं सकते हम्म्म मैं एक बार देखता हूँ ओ सुरंग डह गई है यहां से भी टह गई हम तो अंदर फस गए फिक्र मत करो मेरे पास मेरी टूल किट है हमेसे बड़ी टूल किट चाहिए इस चटान को तो टिली भी नहीं हटा पा रहा अब हम यहां से बाहर कैसे निकलेंगे मुझे नहीं मालूम था आप में इत्ती ताकत है मम्मी ट्रक ने हमारी जान बचाई मैं एरिक दी एक्सकवेटर से कह दूँगा कि वो यह सारे पत्तर हटा दे और ज्यादा फन और एडवेंचर के लिए आपसे फिर मिलेंगे गैको उस गैरिज में ओ मगैनिकल देखो यह है ट्रक फैमली गुड बॉर्निंग एवरिवन यह बहुत अच्छी नाव है बेबी ट्रक जो तुमने बनाई है ओ नहीं एक टायर यह बेबी की नाव की तरफ आ रहा है देखो ठैंक्स मामा अब हम इस टायर को रिसाइकल करते हैं हे देखो इतना कच्रा हम यह सारा कच्रा उपर की तरफ से आ रहा है चलो चले तुम यहीं रुको यलो नाव की रक्षा करो इतना ज़्यादा कच्रा आखिर यह कौन कर रहा है मिस्टर वीजल यह क्या कर रहे है गैको मैं अपने सारे कच्रे से पीछा शोड़ा रहा हूँ इसके टायर फस गए तुम्हें नदी में कच्रा नहीं डालना चाहिए मिस्टर वीजल ओ नहीं वो बेबी ट्रक और बोर्ट की तरफ सीधा जा रहा है बचाओ आपको नदी में कच्रा नहीं फैक न चाहिए यह नदी को गंदा कर देता है आप बेबी ट्रक की बोर्ट को लगभग बरबाद करने वाले थे एक बोर्ट? मैं तब से बोर्ट से नहीं खिरा जब मैं छोटा वीजल था मेरे पास एक आइडिया है हम इस कच्रे को रिसाइकल करते हैं पुरानी चीजों से चमकदार नहीं चीजे बनाए मैं आपको दिखाता हूँ पता का फेराओ देखो यह अच्छा जहाज आ रहा है वीजल की बोर्ट आगे बलो यह बहुत मज़ेदार है नदी एक बार फिर साफ हो गई है दुपारा मिलते हैं बाई हेलो बॉबी ओ डियर चलो तुमारा पुराना पंपर बदलते हैं ठीक है मेकेनिकल्स क्या तुम लोग पंपर निकाल सकते हो बहुत साफदानी से साफदान मेकेनिकल्स हमें एक साथ करना है तुमें अब इसकी मरमत खुद करनी होगी अपर थाहिं बदि нужकते हैं ओुमें दुमें तक्स ओुमें अव बाई मेकेनिकल्स, तुम्हें एक साथ करना होगा. ओ, अच्छा काम किया मेकेनिकल्स. देखा, एक चोटी सी टीम कैसे काम करती है. बबी, अब तुम ठीक हो. नाइस स्केच, क्रीन. ये अच्छी खुश्बू क्या है? जी हाँ, हर गरहा के लिए एक फ्री कबाब. इससे मुझे और गरहा क्बाब जरूर मिलेंगे. तुम अंदर जाओ, एरिक. जल्दी से पको. कुछ जल रहा है क्या? पता नहीं, इसको अब क्या हो गया? नहीं, मेरी खुब्सूरत बार्बीक्यू. फियोना, फाइर ट्रॉक, यहां आग लग गई है. ये अब आज कैसी? जल्दी से उस आग को बुझाते हैं. जाओ, जाओ, मेकेनिकल्स. बचाओ, बचाओ, जल्दी करो. ये क्या क्या? उफ, माफ करना. पाइप उतनी दूर नहीं पहुचेगा. अच्छा एडिया, फियोना. आउप फाइर एक्स्टिंग्यूशर का इस्तमाल करे. मैं पकड़ दिया. शुक्र है, सब सही सलामत है. सभी ने अच्छा काम किया. जल्दी मिलते हैं, बाइप. हाँ, शुक्र है, कि अब तो बारिश बंध ही हो गई. अब हम बज़े से पिक्निक मना सकते हैं. हेलो, मैं इस शेहर में नहीं हूँ. कैट है मेरा नाम और बचाना है मेरा काम. मैं यहां सब को सुर्ण शुर्ण रखने आई हूँ. हेलो, कैट. मैं हूँ गैको. और ये सारे मेकानिकल्स है. हम सब पिक्निक मना रहे हैं. तुम शामिल होना चाहोगी? ओ, क्या तुम्हारे पास चिकन सैन्विच है? हाँ, अगर है तो. तुम्हारे पास है क्या? टेली, मैं आ रहा हूँ. तो, बहुत ज्यादा कीचड है. टेली फिसल कर दूर जा रही है. चलो हेलीना, किसी को बचाना है. मैं पास रही है. संबलकर तुली, ठांच से चला अब्डू. मैं पास रहा हूँ. मैं पास रहा हूँ. क्ये तो, छत्री इस्तमाल करो. अहां. बाल बाल बचे. ये लो, तुम फिर से साफ हो गए, टेली. हमारी टीम का जवाम नहीं, गैको. बिल्कुल सच कहा. मदद के लिए शुक्रिया, कैट. इतना शोर शरावा कैसा. ये तो बैरी मस है. लगता है काफे जल्दी में है. तुम ठिक तो हो न, बैरी? हो. तुम्हें ठेर है ना कि तुम लेट हो जाओगे? लेकिन ऐसे तो तुम कहीं भी नहीं जा पाओगे. रुको मुझे तेखने दो. ग्रीन, मेरा सबसे अच्छा पाना लाओगे, प्लीस. ओ, ग्रीन, तुम्हें भी टेंशन हो रही है न? मुझे ऐसा लगता है कि हमें गहरी सास लीनी होगी. रुको मैं दिखाता हूँ. सबसे पहले तुम एक गहरी सास अंदर लो. और फिर सास बहार छोड़ो. हाँ, अब तुम ट्राय करो. अंदर, एक, दो, तीन, चार, पाँच. छोड़ो, एक, दो, तीन, चार, पाँच. हाँ, तो बैतर है न? हाँ. याद रखो, अगर टेंशन के वक्त गहली सास लोगे, तो टेंशन कम हो जाती है. बाई, बैरी. हाँ, देखो रैट, कैट आ गई है. हेलेना हेलिकॉप्टर पर हमने जो नए विंटर स्किट लगाये थे, उससे वो बर्फ पर अराम से उतर पाएगी. यहा, तुमने कड़ दिखाया हेलेना. कैसी हो, कैट? कैसे हो, गेको? हाँ, देखो, रैट. कैरी और बैरी स्नो मैन बना रहे हैं. हे, वहाँ. हाँ, वहाँ. हाँ, वहाँ, वहाँ. हाँ, यकीन नहीं हो रहा है. वह सब दूर जा रहे हैं. चलो, चलो, टिली टोट रख. तुम बिल्कुल भी मत घबराओ, हम तुम्हें बचा लेंगे. हाँ, पकट लो, कैरी. कैट, क्या तुम बेरी तक पहुँच सकती हो? हाँ, बिल्कुल. हाँ, बिल्कुल. हाँ, बिल्कुल. हाँ, बिल्कुल. हमने कर दिखाया. काश हम स्नोमैन को भी बचा पाते. गेको? यह तो गेको है. हाँ, कोई बात नहीं, कैट. आखिर में हम स्नोमैन मिल ली गया. हाँ, या फिर स्नोगैको ही कह दो. हाँ, हाँ, बस हो गया, फियोना. यह आ गए तुम्हारी नई सीडी. हाँ, हाँ, हाँ. हाँ, हाँ, यहाँ. हाँ, कैट, अराम से. कैसे हो, गेको? मैं और हेलना अपने लूप्स की प्राक्टिस कर रहे हैं. देखो हमारा कमाल. वुहू! यहाँ, एक बड़ा वाला हो जाए है, लिना. हाँ, सबर कर. अरे, नहीं. कुछ आ रहा है. तुम ठीक हो न, रेड? यहाँ, हेलना की स्किट्स के बिना में लैंड नहीं कई सकती. अरे, नहीं, जल्दी करो मेकनिक साथियो, उसकी मदद करनी होगी. जल्दी से वो पहिये लेकर आओ. मुझे थोड़ा और नस्दिक जाना होगा. कुशिश कर रहे हूं, कुशिश कर रहे हूं. नहीं! समयल कर गये कौँ. ब्लू, वो स्केट्स को उठाओ. हाँ, एक आइडिया है मेरे पास. अभी ब्लू. शुक्र है. एक और बड़िया लैंडिंग. मदद के लिए शुक्रिया गेकौ. कोई बात नहीं, कैट. ये तो मेरा काम ही है. लो, हो गया, एरिक. अब तुम्हारा हाथ बिल्कुल ठीक है. मेकनिक साथियो, ये क्या कर रहे हो? आवा पादी. ओ, अच्छा. पाइरिट्स का खजाना ढून रहे हो क्या? कैसे हो मेरे साथियो? हाँ, अब ये आवास कैसी थी? हाँ, एरिक को शायद कुछ मिला है. शायद बहुत बड़ा खजाना. पता नहीं ये सब क्या है? ओ, यलो. हो सकता ये सोना ना हो, पर इसका मतलब ये नहीं के खजाना ही ना हो. ये तो एक पुरानी रेलवे हाथ गाड़ी है, पर… हम, कुछ कमी जरूर है इसमें. अरे वा, एरिक को पुरानी पट्रिया मिल ही गई. अब कोशिश करके देखो साथियो. देखा, सिर्फ इसलिए के कोई चीज सोना और चांदी नहीं होती. इसका मतलब ये नहीं के खजाना नहीं है. बहुत खूब साथियो. बहुत अच्छे साथियो. ये सब क्या हो रहा, स्क्रू ड्रैवर्स? लगता है कोई बहुत ज़्यादा दुखी है. ओ, देखो, ये तो मॉन्स्टर ड्रक और उसकी छोटी बहन मॉली है. हमें उसकी मदद करनी होगी. हेलो, मैक्स. हेलो, मॉली. हाँ, गोल जूले को ठीला करना होगा. फिक्र मत करो, मॉली. ये फिर से घूमने लगेगा. देखो, ये तो ट्रक परिवार है. हेलो, बेबी ट्रक. क्या तुम्हें पतंग उड़ाने के लिए मदद चाहिए? मुझे एक आइडिया मिल गया है. मैकनिक साथियो, हमें थोड़ा तेल और पाने की जरुरत होगी. ठीक है मेरे साथियो, धक्का लगाओ. अरे, इतना बेज नहीं! ओ, ओ, नर्स की कसम चक्कर आ रहे हैं. देखू, मेरा प्लान काम कर रहा है या नहीं. तैयार मेरे साथियो, इस बार संभल कर. काम कर गया, बहुत बढ़िया साथियो. हा, सब बहुत खुश हो गए.